जैसरी शाम मित्रों, मैं आपका जोतिश मित्र पंडित हर्ष, एक बाल फिर से आपका मेरे यूटूब चैनल एश्टो पंडित हर्ष सर्मा में स्वागत है बड़े ही सरल तरीके से जोतिश को जानेंगे और समझेंगे मित्रों, आज का हमारा चर्चा का विशा रहने वाला है विशाक का महिना जैसा कि मित्रों आप जानते हैं विशाक मास चल रहा है और विशाक माह में कुछ S से उपाई में आपको बताने जा रहा हूँ जिने करने से हम ले पाएंगे अपने जीवन में लाग तो जुड़े रही है मेरे इस यूटूब वीडियो के साथ में अंत तक आईए मित्रों जानते हैं विशाक माह में करने वाले कुछे से विशे सुपाई जिने करने से हम ले पाएंगे अपने जीवन में लाग मित्रों विसाक मास 2022 सत्तर अप्रेल से 16 मैस 2022 तक चलेगा हिंदू महा के दुरान दान पुन्य श्री विश्णु और गंगा पूजा जल का दान एकादसी का व्रत रखना गंगा सनान आदी का महतोग बताया गया है आईए जानते हैं कि इस माह में कोन से ऐसे पुन्य कारे हैं जिने करने से हम विसाक माह में लाब ले पाएंगे मित्रों उन्हीं में से मित्रों एक उपाई हैं विसाक मास में बगवान विश्णु की पूजा का विधान है इस दोरान बगवान विश्णु की तुलसी पत्तर स माधव रूप की पूजा की जाती है उन्हें पंचाम्रत का भोग लगाएं और उस पंचाम्रत में तुलसी पत्र डालना नहीं बोले साथ ही उन्हें सफेद या पीले फूल अद्पित करना चाहिए ऐसा करने से हम जीवन में लाब ले पाएंगे मित्रों मित्रों इसी महा के दोरान आपको ओम माधवाई नमय मंत्र का नित्य ही कम से कम 11 बार जाप करना चाहिए साथ ही बगवान विश्णों के केशव हरी गोविंद त्री विक्रम पद्वनाव मदू सुदन अचुद और रिशिकेश नाम का भी ध्यान करना चाहिए मित्रों मित्रों इसी महा में अक्षे तिर्थिया के दिन बगवान विश्णों के नर नरायन का सहित परशुरामो है ग्रिव का अवतार हुआ था इस महा में नर सिंग बगवान कूम अवतार मा गंगा बगवान चित्र गुप्त की पूजा भी की जाती है मित्रों मित्रों विसाक माह में अमाउशिया आखातीज और कुर्निमा के दिन पित्रों के निमित तरपन और पिंड़ दान करना चाहिए मित्रों विसाक माह की कता भी इसी का महतोब बताया गया है कथा के अमसार धरंबरन नामक के विप्र ने वेसाक अमाशे पर विदी विधान से पिंड दान करके अपने पित्रों को मुक्ति दिलाई थी स्राद करने से पित्रों का आसिरवाद भी मिलता है मित्रो मित्रों इस महिने में भगवान शिवी जी की पूजा करने से कई गुना सुभ भल मिलता है और वे जल्दी परसन हो जाते हैं मित्रों मित्रों इस महा में जल का दान सबसे बड़ा पुन्य दान माना गया है अतै प्याव लगा कर रहागिरों को जल जरूर पिलाएं इस पुन्य कारे की मादम से जातक त्री देव की किर्पा को प्राप्त करता है मित्रों मित्रों इस महा में पंख्य का दान करना भी पुन्य काम है दूप और परिश्रम से प्रीडित लोगों को जो पंख्य से हवा खिला कर सीतलता पर दान कराता है वह इतने ही मातर से निश्पाप होकर बगवान का प्रिय हो जाता है पुराने समय में ताड का पंख्या दान किय जाता था इससे ब्रह्म लोग की प्राप्ति होती थी मित्रों और आज भी किये जाते हैं कई स्थानों में मंदिरों में तो इससे ब्रह्म लोग की प्राप्ति होती है मित्रों मित्रों अंध दान करने से बड़ा कोई पुन्या नहीं है दोपहर में आए हुए ब्रहमन अतिति या भूखे जीव को यदी कोई बोजन करवाए तो उसको अनंत पुन्या की प्राप्ति होती है मित्रों मित्रों सास्त्र कहते हैं जो किसी जरूर्द मंद वेक्ति को पादु का या जूते चपल दान करता है वैं यम दुत्तों को तिरस्कार करके भगवान स्री हरी को लोक में चला जाता है तो ये दान भी करना चाहिए मित्रों मित्रों निद्रा के दुख का नास होता है निद्रा से ठकावड दूर होती है इसलिए जो मनुशे तिनके या खजूर आदी के पत्तों से बनी हुई चटाई दान करता है उसके सारे दुखों का नास हो जाता है और परलोग में उत्तम गति को पाता है मित्रों मित्रों विशाक महा में इसी तरह के दानपुन्य करने से हम जीवन में खुब लाब ले पाएंगे। इसी दोरान इस महा में विशेश दिनों में नदी, जलास्या या कुंड आदी में सनान करना बहुती फल्दाई माना गया है मित्रों। मित्रों विशाक महा में सूर्य देव को अर्थे देकर बैतेव जल में तिल प्रवाहित करना चाहिए मित्रों मित्रों इसी महा में काल सरप दोस्ट से मुक्ति पाने के लिए भी अमावस्या तिति पर जोति सी उपाई किये जाते हैं अमावसिया एक दिन पीपल के पेड़ पर सुबह जल चड़ाना चाहिए और संध्या के समय दीपक जलाना चाहिए मित्रों मित्रों सनी देव से मुक्ति दक्षिन भारत में विसाक अमावसिया पर शनी जैनती मनाई जाती है विसाग अमावसिया पर शनी जेन्ती भी मनाई जाती है इसलिए शनी देव तिल तेल और पुष्प आदि चड़ा कर पूजन करना चाहिए मित्रों मित्रों सभीत्रा के संकटों से मुक्ती के लिए विशाक कथा का स्रवन करें और गीता जी का पाठ करना चाहिए मित्रों मित्रों विशाक माह में तेल लगाना, तली भुनी चीजों को खाना, दिन में सोना, कांसेगे पातर में बोजन करना, पलंग या खाट पर सोना, घर में नहाना, निशित पतार खाना, दो बार बोजन करना तथा रात में खाना आधी त्याज माना गया है मित्रों मित्रों विशाक महा में पुराणी कता सुनने से पुन्य जी प्रापती होती है मित्रों मित्रों विशाक महा की दोनों एकादसी में वरत रखना बहुती महतकुन और पुन्या का कार्या होता है मित्रों मित्रों विशाक महा में गंगा मात्ता की उपासना करना पुन्या दायक है इसके साथ ही अमाउस्या पर सनी देव की उपासना करना भी चाहिए मित्रों एसा करने से हम जीवन में लाब भी ले पाएंगे और विशाक का पुन्य भी साथ में ले पाएंगे मित्रों इसी तरह की अन्य जानकारी जानने के लिए हमारे यूटूब चेनल को लाइक करें, शेर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि आपको मेरे द्वारा बताएगे जो तिस यह उपाय आपको मिल सके पित्रों आज के लिए बस इतना ही जैसरी शाम